Bihar इस समय जहरीली शराब मामले को लेकर खूब चर्चा में है। अब यहाँ के Begusarai से एक और हैरान करने वाला मामला सामने आया है। बता दें, Begusarai में उद्घाटन से पहले तेरह करोड़ की लागत से गंडक नदी पर बना पुल ढह गया। पुल का अगला हिस्सा ढहने के बाद नदी में जा गिरा। वहीं मुख्यमंत्री नाबार्ड योजना के तहत 206 मीटर लंबा बनाया गया था, लेकिन पहुंच पथ नहीं होने के कारण पुल का उद्घाटन नहीं हो सका था। कुछ दिनों पहले ही पुल के अगले हिस्से में दरार देखी गई थी। फिर 15 दिसंबर को पुल में आई दरार को लेकर अधिकारियों को पत्र लिखा गया था। रविवार सुबह पुल का अगला हिस्सा टूटकर गिर गया। दरअसल Begusarai में उद्घाटन से पहले ही गंडक नदी पर बने पुल का बीच का हिस्सा टूटकर नदी में गिर गया। पुल का पाया नंबर दो और तीन के बीच का हिस्सा टूटा है। गनीमत ये रही, जिस समय ये हादसा हुआ उस समय पुल के ऊपर ना तो कोई वाहन था और ना ही कोई शख्स था। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।